नमस्कार, जय जोहार प्रिय विद्यार्थियों, आज मैं आप लोगों के समक्ष उपस्थित हुआ हूं इकोनॉमिक्स पेपर फाइव को लेकर के। बड़ी दुविधा इस पेपर में रहती है बच्चों को, सर प्रीलिम्स के लिए पढ़ा नहीं, हालांकि इस बार तो प्रीलिम्स में तीन तीन क्वेश्चन आ गए थे, लेकिन प्रीलिम्स में क्वेश्चन आते ही नहीं सर, तो हम लोग इकोनॉमी पढ़ते नहीं और Mains के स्तर पर सीधा इकोनॉमिक्स पेपर फाइव पार्ट वन पचहत्तर नंबर में economics of India in Chhattisgarh. तो बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं है। चार लेक्चर्स आपको दिखाई देंगे। अभी आप उनतीस है ना, उनतीस तारीख, उनतीस अप्रैल को आप साढ़े बारह बजे ये वीडियो देख रहे हैं, आपको साढ़े आठ बजे आज फिर मिलेगा दूसरा वीडियो मेरा, और तीस तारीख को भी दो वीडियो, तो टोटल चार वीडियोस में हम पूरी बात कवर करने का प्रयास करेंगे। संभावित टॉपिक्स की भी हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं, है ना, जो जो टॉपिक्स जहाँ से क्वेश्चंस बन रहे हैं। देखिए, राष्ट्रीय आय या नेशनल इनकम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है यहाँ पर। इस बार इनमें प्रीलिम्स की बात भी करूं तो वहां पर जो तीन क्वेश्चन आए थे, तीनों के तीनों नेशनल इनकम से थे, ठीक है। तो यहाँ हम लोग Mains में भी देखते हैं कि ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और यहाँ से लगातार आपको प्रश्न पूछे गए हैं। राष्ट्रीय आय, देखिए राष्ट्रीय आय का मतलब क्या होता है, what do you mean by national income. तो आप देखेंगे कि एक फाइनेंशियल ईयर में, यानी एक अप्रैल से लेकर के इकतीस मार्च तक, एक अप्रैल से लेकर के इकतीस मार्च तक राष्ट्रीय आय है, इसलिए राष्ट्र के अंतर्गत, ठीक है, देश के अंतर्गत जितनी भी वस्तुओं या सेवाओं का, जिसको इंग्लिश में अपन कहते हैं गुड्स और सर्विसेज, जितनी भी वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन हुआ है, प्रोडक्शन हुआ है, इनका फाइनल वैल्यू, या जिसको मैं अंतिम मूल्य भी कहता हूं, फाइनल वैल्यू। जैसे फॉर एग्जांपल मैं कहूं कि भाई मान लीजिए गन्ना है, गन्ना रॉ मटेरियल है, गन्ने से हम बना रहे हैं शक्कर, ठीक है, तो मेरे को फाइनल वैल्यू से मतलब है, गन्ने से मतलब नहीं, मेरे को फाइनल वैल्यू से मतलब है शक्कर भैया एक किलो की मान लीजिए चालीस रुपए किलो है शक्कर, तो चालीस रुपए मेरे को मतलब है राष्ट्रीय आय के अंतर्गत, यानी फाइनल प्राइस से मतलब है, रॉ मटेरियल से मतलब नहीं। दूसरी चीज सर, वस्तु तो जिसको अपन लोग छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, मतलब छू सकते हैं, जिसको आप टच कर सकते हो, वो वस्तु कहलाती है। और महसूस कहने का मतलब जिसको आप फील कर सकते हो वो आपकी सेवा कहलाती है। फॉर एग्जांपल मान लीजिए कि आप परिवहन का उपयोग करते हैं, प्लेन का उपयोग करते हैं, सात हजार रुपए दे करके आप एक जगह से दूसरी जगह तक जा रहे हैं। अब आप बोलेंगे यार हम तो एक दूसरे दूसरी जगह पहुंच गए, हमको तो कोई चीज मिली नहीं रिटर्न में। आपको मिली सेवा, आप इतना बड़ी दूरी को इतने कम समय में आपने तय कर लिया, यानी जिसको आप फील कर सकते हैं वो सेवा है। तो या तो देख लीजिए आप जो भी पैसा कमा रहा है, जो भी मेहनत कर रहा है, या तो वो वस्तु बेच रहा है या तो वो सेवा बेच रहा है। कहने का मतलब यह है कि जो भी, यदि वो बिजनेस भी कर रहा है या नौकरी भी कर रहा है, फॉर एग्जांपल मान लीजिए हम अपनी बात करें तो competition community is giving you service. अब यूट्यूब पर ये सर्विस फ्री है, फॉर एग्जांपल यूट्यूब पर ये जो सर्विस है, संग्राम सीरीज चल रही है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है।
लेकिन आपके लिए, आपको इसके लिए कम से कम हमको डायरेक्टली पे नहीं करना पड़ा, लेकिन इंटरनेट तो पे करना पड़ रहा है, आपको इंटरनेट का चार्ज पे करना पड़ रहा है। तो यहाँ पर आपको वस्तु का दाम पे करना पड़ रहा है। कहने का मतलब कोई भी वस्तु या कोई भी सेवा जिसे आप छू सकते हैं या जिसे आप महसूस कर सकते हैं, उन सभी वस्तुओं का, उन सभी सेवाओं का अंतिम मौद्रिक मूल्य यानी फाइनल मॉनेटरी वैल्यू जो कहलाता है वो एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक पूरे राष्ट्र के अंदर क्या कहलाता है, राष्ट्रीय आय कहलाता है। पहली बात तो ये। आप बोलोगे कि सर ये डेफिनेशन तो हमको पता है, लेकिन आप ये बताइए कि राष्ट्रीय आय की गणना क्यों की जाती है? तब तो हमको थोड़ा सा Mains वाली फील आए कि भाई why national income is calculated. देखिए ध्यान से सुनिएगा, यदि मैं राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की बात करूं, directive principles of state policy की बात करूं, डीपीएसपी, तो डीपीएसपी में हम लोग देखते हैं एक आता है आर्टिकल नंबर 38 और एक आता है आर्टिकल नंबर 39। आर्टिकल 38 क्या कहता है कि राज्य, राज्य मतलब यहां पर सरकार से मतलब है, स्टेट मतलब गवर्नमेंट से मतलब है, ठीक है। राज्य जो है वो समाज कल्याण में नीतियां बनाएगा, state will make policies for social welfare, यानी कोई भी जब नीति बनाई जाती है तो वो सोशल वेलफेयर या समाज के कल्याण के लिए बनाई जाती है। तो पहली बात, यदि राष्ट्रीय आय की गणना की जा रही है तो यहां भी कहीं ना कहीं समाज का कल्याण छुपा हुआ है। संविधान की प्रस्तावना क्या कहती है? To provide social, economic and political justice, यानी सामाजिक, आर्थिक और राजनैतिक न्याय। तो ये जो तीन प्रकार के न्याय प्रोवाइड करने की बात करते हैं, ठीक है, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय, यानी justice social, economic and political. यहां आर्थिक न्याय की यदि मैं बात करूं तो आर्थिक न्याय तभी सुनिश्चित हो सकता है जब 39 के अनुसार संसाधनों का समुचित वितरण हो, यानी इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेस, संसाधनों का समुचित वितरण। तभी तो आय की असमानता कम होगी बेटा, अमीर और अमीर होता जा रहा है, गरीब और गरीब होता जा रहा है। यदि संसाधनों का भारत में समुचित वितरण नहीं होगा, इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेस नहीं होगा, तो फिर कैसे समाज का कल्याण सुनिश्चित होगा, कैसे फिर आर्थिक न्याय सुनिश्चित होगा, इकोनॉमिक जस्टिस सुनिश्चित होगा। तो आर्थिक न्याय देने के लिए, समाज के कल्याण के लिए, और समाज का कल्याण तभी संभव है जब आर्थिक रूप से समाज क्या हो, सशक्त हो, आय की असमानता क्या हो, समा, आय की समानता असमानता समाप्त हो, और लोगों में जो वामनस्य की भावना है सामाजिक तौर पर, आर्थिक तौर पर, राजनीतिक तौर पर, आप देखते हैं ये सारी चीजें जुड़ी हुई हैं। तो कहीं ना कहीं ये चीजें जो आर्थिक चीजें हैं वो समाज से भी जुड़ी हुई हैं। तो आप देखेंगे कि समाज के कल्याण के लिए, आर्थिक कल्याण के लिए और देश के विकास के लिए राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है। ठीक है, तो राष्ट्रीय आय की गणना क्यों की जाती है यदि आपसे पूछा जाए तो आप जरूर इन आर्टिकल्स का जिक्र करके बता सकते हैं और अपने आंसर्स में एक अच्छी क्वालिटी ला सकते हैं। तो यहाँ पर राष्ट्रीय आय की परिभाषा बोल, बोली गई है, तो राष्ट्रीय आय की परिभाषा आप बता सकते हैं कि एक वित्तीय वर्ष में, एक फाइनेंशियल ईयर में उत्पादित समस्त वस्तुओं और सेवाओं के अंतिम मौद्रिक मूल्य को ही राष्ट्रीय आय कहते हैं। That is the final monetary value of all the goods and services produced in a financial year, that is for 1st April to 31st March within a country is known as what? National income. Within a nation is known as what? National income. Clear हुआ? तो यहां पर आप राष्ट्रीय आय को परिभाषित कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद आप देखेंगे कि एक क्वेश्चन आपको और दिखाई दे रहा होगा कि राष्ट्रीय आय की गणना में तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत किन किन सेवाओं को सम्मिलित किया गया है। तो आप देखें कि जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन होते हैं ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए भी हो जाते हैं क्योंकि आपको वहां से पता चलता है कि कहां कहां से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अब जब राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है तो आप देखिए कि राष्ट्रीय आय की गणना करता कौन है।
देखिए <clears throat> राष्ट्रीय आय की गणना यदि मैं 2019 तक बात करूं बेटा, तो एक संस्था है जिसका नाम है सीएसओ, सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय। ये ये काम करता था और इसको हेल्प आउट करता था जो डेटा प्रोवाइड कराने में एनएसएसओ, ठीक है। तो जो एनएसएसओ है, नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस, राष्ट्रीय नमूना या राष्ट्रीय प्रतिदर्श सर्वेक्षण संस्थान, जो एनएसएसओ है ये जो डेटा प्रोवाइड करता था ये तीन क्षेत्रों का डेटा प्रोवाइड करता था। एक क्षेत्र हुआ करता था आपका प्राइमरी सेक्टर, जिसको हम लोग प्राथमिक क्षेत्र या कृषि क्षेत्र भी कह देते हैं। दूसरा हुआ करता था सेकेंडरी सेक्टर, जिसको हम लोग द्वितीयक क्षेत्र या उद्योग क्षेत्र भी कह देते हैं। और तीसरा हुआ करता था टर्शरी सेक्टर, जिसको हम लोग तृतीयक क्षेत्र या सेवा क्षेत्र भी कह देते हैं। अभी अभी मैंने बताया आपको, क्वेश्चंस पूछा हुआ है तृतीयक क्षेत्र के अंदर किसको किसको शामिल किया हुआ है। अब आप देखिए ये राष्ट्रीय आय की गणना सीएसओ करता था, सीएसओ को डेटा प्रोवाइड करता था एनएसएसओ, और एनएसएसओ बेसिकली इकोनॉमी को तीन पार्ट्स में डिवाइड करके डेटा कलेक्ट करता था कि भैया कृषि क्षेत्र का कितना है, उद्योग क्षेत्र का कितना है, सेवा क्षेत्र का कितना है। आपने इकोनॉमिक सर्वे में देखा भी होगा कि जीडीपी में योगदान कृषि क्षेत्र का इतना है भाई, उद्योग क्षेत्र का इतना है और सेवा क्षेत्र का इतना है। Agriculture sector, industry sector and service sector. आप देखिए 2019 में मोदी सरकार ने क्या किया कि इन दोनों को मिला करके एक कर दिया। कहने का मतलब सीएसओ और एनएसएसओ को मिला करके बना दिया एनएसओ, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय। अब सर ऐसा क्यों किया? देखो बेटा, इसलिए ऐसा किया क्योंकि ये जो दोनों के दोनों हैं, सीएसओ और एनएसएसओ, बेसिकली एक ही काम कर रहे हैं मिलकर के। और जब एक ही काम कर रहे हैं तो अलग अलग संस्थान के रूप में क्यों काम करें, एक ही काम एक ही संस्थान के रूप में काम करें। उसके अलग अलग विभाग हो सकते हैं भाई, एक विभाग डेटा कलेक्शन का काम करेगा, एक विभाग एनालिसिस का काम करेगा और उसके बाद फिर नेशनल इनकम को लेकर के रिपोर्ट प्रस्तुत की जा सकती है। तो यहां पर देखेंगे आप कि जो सीएसओ और एनएसएसओ है दोनों मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स के अंदर काम करते हैं, ठीक है, सांख्यिकी मंत्रालय के अंदर काम करते हैं। तो दोनों को 2019 में एनएसओ बना दिया गया। तो यदि अब आपसे कोई क्वेश्चन पूछता है, वे दो नंबर पूछा जा सकता है कि राष्ट्रीय आय क्या है और रा, या राष्ट्रीय आय की गणना कौन करता है, तो आप कहेंगे कि 2019 से सीएसओ और एनएसएसओ को मिलाकर के एनएसओ बना दिया गया है, जो मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स यानी सांख्यिकी मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है, जो राष्ट्रीय आय की गणना करता है। और ये राष्ट्रीय आय की गणना के लिए अर्थव्यवस्था को तीन क्षेत्रों में विभाजित करता है, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र, ठीक है। तो आइए हम लोग देखते हैं कृषि क्षेत्र में क्या क्या आएगा आपका। बेटा देखिए कृषि क्षेत्र में आपका आएगा एक तो कृषि हो गया, फिर एग्रीकल्चर है ना, फिर पशुपालन, एनिमल हस्बेंड्री, ठीक, मत्स्य पालन, फिशरीज, फिर आप कह सकते हैं इसके अंदर बागवानी, हॉर्टिकल्चर, बागवानी, हॉर्टिकल्चर है ना, यानी कृषि से जितने भी क्षेत्र संबंधित हो सकते हैं सारे इसके अंदर आएंगे, एग्रीकल्चर। फिर एक चीज याद रखेंगे, खनन और उत्खनन, माइनिंग एंड क्वेरिंग भी किसके अंदर आता है, कृषि क्षेत्र के अंदर आता है, यानी प्राइमरी सेक्टर के अंदर आता है, ठीक है। उद्योग क्षेत्र की बात करें तो उद्योग क्षेत्र में आप देखेंगे तो विद्युत हो गया है ना, इलेक्ट्रिसिटी, गैस, वाटर सप्लाई, विद्युत, गैस, जलापूर्ति, ठीक है। फिर आपका हो जाएगा निर्माण, कंस्ट्रक्शन, विनिर्माण, मैन्युफैक्चरिंग। तो ये सारी चीजें हैं, विद्युत, गैस, जलापूर्ति, निर्माण, विनिर्माण आदि, ये किसके अंतर्गत आएंगे? आपके उद्योग क्षेत्र। तो याद रखेंगे निर्माण और विनिर्माण अलग अलग है। निर्माण का मतलब होता है कि फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि ईंट से आप ईंट पर ईंट रखकर दीवार खड़ी कर रहे हैं, ऐसी चार दीवारी आपने खड़ी की और फिर लेंटर डाला और घर बन गया। लेकिन देखिए ईंट का अस्तित्व हमेशा रहेगा, जब वो घर टूटेगा भी ना तो वो ईंट का अस्तित्व हमेशा बना रहेगा। लेकिन विनिर्माण का मतलब क्या होता है, मैन्युफैक्चरिंग का मतलब क्या होता है कि रॉ मटेरियल जो है वो समाप्त हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल गन्ने से यदि हम शक्कर बनाएं तो गन्ने का अस्तित्व समाप्त हो जाता है, ठीक है, और उसके बाद आपको शक्कर दिखाई देता है। तो मैन्युफैक्चरिंग के अंदर रॉ मटेरियल समाप्त हो जाता है, निर्माण के अंदर रॉ मटेरियल भी बना रहता है। तो निर्माण और विनिर्माण इन दोनों का आप यहाँ पर अंतर समझने का प्रयास करेंगे, ठीक। तीसरे नंबर पर यदि हम देखें बेटा तो सेवा क्षेत्र की मैं बात करता हूँ। सेवा क्षेत्र की यदि मैं बात करूं तो सेवा क्षेत्र मतलब देखिए जिसको आप छू सकते हैं वो वस्तु है और जिसको आप महसूस कर सकते हैं वो सेवा है। तो यदि आप बैंकिंग सर्विसेज की बात करें, ठीक है, यदि आप ट्रांसपोर्टेशन की बात करें, परिवहन की बात करें, यदि आप टेलीकम्युनिकेशन की बात करें, आप फोन का यूज करते हैं, इंटरनेट का यूज करते हैं, आज भी आप मेरे माध्यम से इंटरनेट के माध्यम से ही जुड़े हुए हैं, यूट्यूब के माध्यम से, ठीक। उसके बाद शिक्षा, हम आपको जो शिक्षा दे रहे हैं वो एक प्रकार की सेवा है, ठीक है। तो दर्शन के क्षेत्र में भी ये सेवा कहलाएगी और इकोनॉमी के क्षेत्र में भी सेवा कहलाएगी, ठीक है कि नहीं। लेकिन दर्शन के क्षेत्र में ये सेवा दूसरे तरीके की सेवा हो जाएगी और इकोनॉमी के क्षेत्र में यदि हम इसकी बात करें तो ये टर्शरी सेक्टर यानी सेवा क्षेत्र के अंतर्गत आएगी, ठीक है। शिक्षा हो गया, अनुसंधान, रिसर्च की मैं बात करता हूं, ठीक है, शिक्षा, अनुसंधान, तो ये जो सारी चीजें हैं। एक और इसमें बहुत इंपॉर्टेंट होता है स्थावर संपदा, स्थावर संपदा, रियल एस्टेट, है ना। तो ये जो सारी चीजें हैं ये किसके अंदर आएंगी? सेवा क्षेत्र के अंदर आएंगी। अब रियल एस्टेट का मतलब आप समझिए कि यदि आप घर खरीदते हैं तो आप कहेंगे सर हमने तो एक वस्तु खरीद ली, घर तो आपने खरीद लिया, मान लीजिए आपने एक जमीन खरीदी फॉर एग्जांपल, या घर भी खरीदा और उस घर को खरीद करके बेच दिया, तो रियल एस्टेट इंडस्ट्री जो है, आप यदि देखें स्थावर संपदा, तो ये संपदा का आदान प्रदान करना ये बेसिकली सर्विस सेक्टर के अंतर्गत आता है। तो ये बेसिकली ये सर्विसेज हैं, ठीक है। इसलिए आप देखेंगे कि यदि आप किसी भी बिल्डर के अंदर कोई भी घर लेते हैं तो फिर वो आपसे कई प्रकार के चार्जेस भी लेते हैं, वो सेवा के रूप में कि भैया रेरा रजिस्टर्ड है कि नहीं, टीएनसी अप्लाइड है कि नहीं, है ना, वाटर सप्लाई कैसी है, इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई कैसी है, तो इन सारी सर्विसेज का वो पैसा लेंगे। फिर एक एनुअल मेंटेनेंस फीस भी होती है जो आप किसी कॉलोनी में रहते होंगे तो आपको पता होगा कि वो आपको देनी पड़ती है। ये सब सर्विस कॉस्ट होती है जो स्थावर संपदा से जुड़ी हुई है, ठीक है। तो आप देखेंगे यहाँ पर कि तीन क्षेत्रों में विभाजित किया गया है कृषि क्षेत्र, है ना, तो खाली तृतीयक क्षेत्र ही नहीं, आपका द्वितीयक क्षेत्र से भी क्वेश्चन आ सकता है और कृषि क्षेत्र से भी क्वेश्चन आ सकता है। राष्ट्रीय आय को परिभाषित करने की बात कही गई है, लेकिन आप देखें यहाँ पर कि राष्ट्रीय आय को परिभाषित करने की बात की गई है तो यहाँ पर एक और क्वेश्चन पूछा हुआ है, सकल राष्ट्रीय उत्पाद। तो आप देखेंगे सकल राष्ट्रीय उत्पाद यदि क्वेश्चन पूछा हुआ है तो यहाँ पर और क्या क्या क्वेश्चन पूछ सकते हैं सर। देखेंगे पहले सकल राष्ट्रीय उत्पाद क्या है और उसके माध्यम से और चीजों को समझने का प्रयास करेंगे। तो देखिए राष्ट्रीय आय को हम चार तरीके से देख सकते हैं। ये चारों राष्ट्रीय आय कहलाती हैं, ठीक है। सबसे पहले आता है जीडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, जिसको हम लोग सकल घरेलू उत्पाद के नाम से जानते हैं, जीडीपी, ठीक है। दूसरे नंबर पर आता है एनडीपी, जिसको हम लोग कहते हैं शुद्ध घरेलू उत्पाद, नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट, ठीक है। तीसरे नंबर पर आता है बेटा जीएनपी, जिसको हम लोग कहते हैं सकल राष्ट्रीय उत्पाद, यानी ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, ठीक। और अंतिम है एनएनपी, यानी नेट नेशनल प्रोडक्ट, यानी शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद। शुद्ध को कई बार निवल भी कह दिया जाता है, निवल, निवल एक ही बात है, निवल या शुद्ध, ठीक है। अब ध्यान से सुनिएगा कि जीडीपी, जीडीपी से अपन शुरू करते हैं कि जीडीपी क्या है। तो देखें आप, यदि मैं ये हमारे देश भारत की बात करूं तो ये हमारा घर हमारा देश है, तो हमारे देश की घरेलू सीमा के अंदर, ध्यान से सुनिएगा बेटा, हमारे देश की घरेलू सीमा के अंदर यानी हमारे देश की डोमेस्टिक बाउंड्री के अंदर, डोमेस्टिक बाउंड्री के अंदर जो भी प्रोडक्शन हो रहा है, जो भी उत्पादन हो रहा है, अभी अभी मैंने आपको बताया थोड़ी देर पहले, उत्पादन दो चीजों का होता है, एक या तो किसका होता है, वस्तुओं का उत्पादन होता है, या किसका उत्पादन होता है, सेवाओं का उत्पादन होता है, ठीक। तो जिसके भी अंदर, चाहे वो वस्तु हो चाहे सेवा, देखिए उस उत्पादन से ही आप ध्यान से सुनिएगा बेटा, कॉन्सेप्ट समझ में आएगा आपको। ये जो उत्पाद लिखा हुआ है ना, ये जो उत्पाद लिखा हुआ है बेसिकली ये उत्पादन से आया है। तो सकल घरेलू उत्पाद में जो उत्पाद लिखा हुआ है ये उत्पादन से आया है, जो प्रोडक्ट लिखा हुआ है प्रोडक्शन से आया है। और ये उत्पादन दो चीजों का होता है, या तो वस्तुओं का उत्पादन होता है या तो सेवाओं का उत्पादन होता है, या आइदर गुड्स और सर्विसेज। तो जो उत्पाद आया हुआ है ये उत्पादन से आया हुआ, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, प्रोडक्ट जो आया हुआ है वो प्रोडक्शन से आया हुआ है। प्रोडक्शन या तो गुड्स का होगा या तो सर्विसेज का होगा। अब ध्यान से देखेंगे कि हमारे देश की घरेलू सीमा के अंदर, under the domestic boundary of a country, यदि किसी भी प्रकार का उत्पादन हो रहा है, यहां पर यदि किसी भी प्रकार का प्रोडक्शन हो रहा है तो ये जीडीपी के अंतर्गत आएगा, चाहे फिर वो वस्तु का उत्पादन हो चाहे सेवा का उत्पादन हो। तो चाहे आपको यदि डेफिनेशन लिखनी हो तो आप क्या लिखेंगे, सिंपल ध्यान से देखेंगे आप, सुनिएगा कि एक वित्तीय वर्ष में, in a single financial year, एक वित्तीय वर्ष में देश की घरेलू सीमा के अंतर्गत उत्पादित समस्त वस्तुओं और सेवाओं का अंतिम मौद्रिक मूल्य ही जीडीपी कहलाता है, यानी सकल घरेलू उत्पाद कहलाता है। What do you mean by GDP? GDP is the final monetary value of all the goods and services produced within the domestic boundary of a country in a single financial year, that is from 1st of April to 31st of March. तो इस चीज को ध्यान रखेंगे आप, इसके अंदर जितना भी उत्पादन हो रहा है भारत के देश की सीमा के अंदर वो सारा का सारा जीडीपी के अंतर्गत आएगा। अब आपके मन में एक प्रश्न आना चाहिए कि सर भारत के अंदर तो एक भारतीय भी कमा रहे हैं और विदेशी भी कमा रहे हैं। विदेशी फॉर एग्जाम्पल यदि मैं बात करूं तो एक सिंपल एग्जाम्पल से आपको समझाने का प्रयास करता हूं। आप सब मोमोज खाते होंगे, है ना, तो जो मोमोज आप खाते होंगे तो मोमोज आप देखेंगे कि कई बार ये बहुत सारे समय ऐसा होता है कि एक तो हमारे नॉर्थ ईस्ट से लोग आते हैं तो नॉर्थ ईस्ट वाले तो अपने ही हैं। दूसरी बात यदि मैं नेपाल की बात करूं तो बहुत सारे आपको लोग दिखाई देंगे जो नेपाली हैं, है ना, जो नेपालीज हैं। तो ये जो नेपाली लोग होते हैं ये हमारे ही, ये भी अपने हमारे हैं, लेकिन ये भारत देश की सीमा में, मतलब ये भारतीय नागरिक नहीं है, है ना, ये विदेशी नागरिक कहलाएंगे। अब ये अलग बात है कि ओपन बॉर्डर है, हमको वहां जाने के लिए कोई भी किसी भी प्रकार का, है ना, कोई पासपोर्ट कोई वीजा रखने की जरूरत नहीं, उनको भी आने के लिए कोई पासपोर्ट वीजा नहीं रखना, हम अपना वोटर आईडी कार्ड लेकर के नेपाल घूम करके आ सकते हैं बिल्कुल, है ना। तो आप देखेंगे और बहुत लोग जाते भी हैं वहाँ, एक कामाख्या मंदिर बहुत फेमस, वहाँ लोग बहुत ज्यादा जाते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो देखेंगे आप कि यदि कोई नेपाली व्यक्ति है जो बिलासपुर के अंदर बैठ के या रायपुर के अंदर बैठ के या छत्तीसगढ़ या देश के किसी भी भाग में जा करके मोमोज बेच रहा है, यानी किसी भी प्रकार का वो बिजनेस कर रहा है, यानी किसी भी प्रकार का या तो वस्तु या तो सेवा का उत्पादन कर रहा है, तो उसके द्वारा कमाया गया पैसा भी यानी फाइनल वैल्यू भी किसके अंदर आएगा, जीडीपी के अंदर आएगा। क्यों? क्योंकि वो भारत देश की सीमा के अंदर उत्पादन कर रहा है। क्लियर हुआ? तो भारतीय हो चाहे विदेशी हो, अब जो लीगल रूप से आया हो, है ना, मैं इलीगल माइग्रेंट्स की बात नहीं कर रहा हूं। जैसे इलीगल माइग्रेंट्स में रोहिंग्यास को हम देखते हैं कि बहुत सारे रोहिंग्या जो हैं वो इलीगल तरीके से आ गए हैं, या बहुत सारे बांग्लादेशी इलीगल तरीके से आ गए हैं, उनको अपन को लेना नहीं है। हमको जो लीगल तरीके से आए हुए हैं, जो प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स के साथ में यहाँ पर आए हुए हैं, उनकी मैं बात कर रहा हूं। यदि वो यहाँ पर, है ना, लीगल तरीके से उत्पादन कर रहे हैं वस्तुओं और सेवाओं का, तो उनको हम लोग जीडीपी के अंदर जोड़ते हैं, ठीक है। दूसरी बात सर, एक तो हमारे भारतीय लोग बहुत सारे, जैसे ये विदेशी आकर के भारत में काम कर रहे हैं, तो हमारे साथ बहुत सारे जो भारतीय नागरिक हैं वो भी तो बाहर में जाकर के काम कर रहे हैं। आप जैसे देखोगे तो आपने एक एसोसिएशन का नाम यदि सुना होगा, नाचा, नॉर्थ अटलांटिक छत्तीसगढ़ एसोसिएशन। ये छत्तीसगढ़ के वो लोग हैं जो नॉर्थ अटलांटिक नॉर्थ अमेरिका में जाकर के रह रहे हैं और वहां पर ये हर साल 1 नवंबर 2000 को छत्तीसगढ़ का स्थापना दिवस मनाते हैं। मुझे अभी भी वो दृश्य याद है जब वो गाना चल रहा है और अमेरिका से रैली निकल रही, हमर पारा तुहर पारा, पारा वो पारा, ठीक। तो देखेंगे, ध्यान से सुनेंगे बेटा कि ऐसे बहुत सारे भारतीय हैं जो छत्तीसगढ़ से ही नहीं पूरे भारत से जाकर के विदेशों में काम कर रहे हैं। तो क्या उनकी आय को हम लोग जीडीपी में नहीं लेंगे क्या? नहीं लेंगे सर। क्यों नहीं लेंगे? क्योंकि वो भारत की घरेलू सीमा के अंदर वस्तु या सेवा का उत्पादन नहीं कर रहे।
ठीक है। तो भारत की घरेलू सीमा के अंदर नहीं कर रहे, इसलिए जीडीपी में नहीं लेंगे। तो सर लेंगे कहां? आप बेटा ध्यान से सुनना, यदि उनको उनकी आय को लेना है, यानी सिर्फ राष्ट्र की बात करनी है, सिर्फ और सिर्फ राष्ट्र की बात करनी है, यानी राष्ट्रीय नागरिकों की बात करनी है, देश के नागरिकों की बात करनी है, सिटीजन्स की बात करनी है, तो हमको बात करनी होगी जीएनपी की, यानी ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट की हम लोग बात करेंगे। यहां पर सकल राष्ट्रीय उत्पाद, सकल राष्ट्रीय उत्पाद। तो सकल राष्ट्रीय उत्पाद में हम राष्ट्र के नागरिकों को देखेंगे। कहने का मतलब हमको यहां पर सीमा से मतलब नहीं है बेटा, यहां पर हमको सीमा से मतलब नहीं है, यहां पर हमको किससे मतलब है? राष्ट्र के नागरिकों से। फिर चाहे वो भारत में कमा रहे हो चाहे विदेश में कमा रहे हो, यदि जीएनपी की बात होगी तो सिर्फ और सिर्फ भारतीय नागरिकों द्वारा उत्पादित समस्त वस्तुओं और सेवाओं का अंतिम मौद्रिक मूल्य, यानी final monetary value of all the goods and services produced by the citizens of country anywhere in the world will be calculated under GNP यानी ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। तो ये देखिए ध्यान से सुनेंगे आप लोग, यहां पर आपसे जो क्वेश्चन पूछा हुआ है ये सकल राष्ट्रीय उत्पाद की अवधारणा को दो नंबर में पूछा हुआ है। कहने का मतलब आपसे ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट को पूछ रहा है बेटा, तो आप आराम से बता सकते हैं ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट क्या बोलेंगे। एक वित्तीय वर्ष में, ब्रैकेट में लिखेंगे एक अप्रैल से लेकर के इकतीस मार्च, एक वित्तीय वर्ष में राष्ट्र के नागरिकों द्वारा, राष्ट्र के नागरिकों द्वारा उत्पादित समस्त वस्तुओं और सेवाओं का अंतिम मौद्रिक मूल्य ही क्या कहलाता है? सकल राष्ट्रीय उत्पाद कहलाता है। The final monetary value of all the goods and services produced by the citizens of the country in a single financial year, that is from 1st of April to 31st of March, will be known as what? Gross national product. ठीक है, सकल राष्ट्रीय उत्पाद। अब ध्यान से देखेंगे, थोड़ा सा और इसको डिटेल में समझने का प्रयास करेंगे। यदि मैं जीएनपी और जीडीपी के बीच में एक रिलेशन निकालना चाहूं, जीएनपी और जीडीपी के बीच में मैं एक रिलेशन निकालना चाहूं, तो मैं यहां पर देख रहा हूं, यहां पर भारत में कमाने वाले भारतीयों को शामिल कर रहा हूं मैं जीएनपी के अंदर, क्योंकि नागरिकों की बात हो रही है, और यहां मैं विदेश में कमाने वाले भारतीयों को भी शामिल कर रहा हूं। मतलब सिर्फ मुझे भारतीयों से मतलब है, नागरिकों से मतलब है, ठीक है। लेकिन यदि मैं राष्ट्र जीडीपी की बात करता हूं तो यहां पर मुझे नागरिकों से मतलब नहीं है, यहां पर मुझे सीमा से मतलब है, अपने घर से मतलब है, और मेरा देश ही मेरा घर है। तो मैं भारत में कमा रहे भारतीयों की बात करूंगा और मैं भारत में कमा रहे विदेशियों की बात करूंगा, भारत में कमा रहे विदेशियों की बात करूंगा। तो सिंपल सी बात है बेटा, एकदम सिंपल सा लॉजिक है। यदि मेरे को जीएनपी बराबर जीडीपी का कोई फॉर्मूला यदि मुझे निकालना हो, जीएनपी बराबर जीडीपी का मुझे कोई फॉर्मूला निकालना हो, तो जीएनपी में मैं कुछ घटाऊंगा और कुछ जोड़ूंगा। जैसे फॉर एग्जांपल मैं इसको कह देता हूं इंडियंस इन इंडिया, मैं इसको कह देता हूं फॉरेनर्स इन इंडिया, इसको मैं कह देता हूं इंडियंस इन इंडिया, और इसको मैं कह देता हूं इंडियंस इन फॉरेन। ठीक है, तो आप लोग समझ पा रहे होंगे मेरी बात को कि मैंने किस प्रकार से डिनोट किया है। ये भारत जो भारतीयों, भारत जो भारतीय जो भारत में कमा रहे हैं, ये विदेशी जो भारत में पैसा कमा रहे हैं, ये भारतीय जो भारत में पैसा कमा रहे हैं, और ये जो भारतीय जो विदेश में पैसा कमा रहे हैं। ठीक है, तो यदि मैं अब देखिए आप एकदम बुकिश लैंग्वेज पढ़ने छोड़ दीजिए, आप अपना कॉन्सेप्ट क्लियर रखिए। यदि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है बेटा तो आप खुद फॉर्मूले बना लोगे यहाँ पर। ठीक है, अब ध्यान से देखना, इकोनॉमी के अंदर बात वही है कि यदि आप ठीक तरीके से लिखना जानते हैं कि यदि मैंने मान लिया कि भाई ये आई आई है, यदि मैंने मान लिया ये एफ आई है, तो आप अपने हिसाब से फॉर्मूला बना सकते हैं, किसी बुक को फॉलो करने की आवश्यकता नहीं आपको यहाँ पर। कॉन्सेप्ट बस आपका क्लियर होना चाहिए। देखिए जीडी जीएनपी के अंदर, अब जीएनपी और बराबर मुझे जीडीपी का फॉर्मूला लाना है, तो दोनों में कॉमन क्या है, दोनों में कॉमन है आई आई, तो इसको ना जोड़ने की जरूरत है ना घटाने की जरूरत है, दोनों में कॉमन क्या क्या है, आई आई, तो दोनों में कॉमन है। यदि मुझे जीएनपी से जीडीपी निकालना है तो जीडीपी में मैं पहली बात तो मुझे इसको जोड़ना पड़ेगा एफआई को, तो जीडीपी में मैंने एफआई को जोड़ दिया, जीडीपी में मैंने एफआई को जोड़ दिया, तो जो विदेशों में काम करने वाले भारतीय हैं ये जुड़ गए इसमें। अब घटाऊंगा किसको, क्योंकि जीएनपी में मेरे को किससे मतलब नहीं है, भारत में कमा रहे विदेशियों से मतलब नहीं, मेरे को सिर्फ और सिर्फ भारतीय नागरिकों से मतलब है, तो मैं यहां पर आईएफ को घटा दूंगा। तो ये मेरा जीएनपी बराबर जीडीपी का फॉर्मूला आ गया। सिंपल सी बात है बेटा, देखो दोनों में कॉमन क्या है, भारत में कमाने वाले भारतीय, लेकिन इसमें मुझे क्या जोड़ना था, विदेश में कमाने वाले भारतीय, क्योंकि ये जीडीपी के अंदर घरेलू सीमा के अंदर इनको ले नहीं रहे थे। ठीक है, तो इसमें यदि मैंने इसको जोड़ दिया और घटा किसको दिया, जो भारत में कमा रहे हैं विदेशी, क्योंकि मुझे यहां पर जीएनपी निकालना है और जीएनपी में मुझे राष्ट्र के नागरिकों से मतलब है, तो विदेशियों से मुझे मतलब नहीं है, इसलिए जीएनपी बराबर GDP plus FI minus IF. Clear हुआ। सेम यदि आपको जीडीपी का फॉर्मूला चाहिए तो आप जीडीपी में क्या करोगे, इसको इधर कर दो, तो जीएनपी है ना प्लस किसको जोड़ देंगे, आईएफ, और माइनस क्या हो जाएगा, एफआई। तो आप देखिए यहां पर आप आराम से फॉर्मूला निकाल सकते हैं जीडीपी और जीएनपी का। जीडीपी और जीएनपी में यदि मान लो आपको चार नंबर में अंतर पूछ देता है बेटा, तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, डेफिनेशन लिखेंगे, जैसे जो मैंने आपको डेफिनेशन बताई। दूसरी चीज आप क्या लिखेंगे कि जीएनपी के अंदर जीएनपी के अंदर राष्ट्र के नागरिकों से मतलब है और जीडीपी के अंदर देश की घरेलू सीमा से मतलब है। ठीक है, it concerns with the citizens of the country and this concerns with the geographical boundary of the country. यानी कुल मिलाकर के आप बात देखें तो कहीं ना कहीं यदि आप जीडीपी देखें तो जीडीपी सिर्फ और सिर्फ क्वांटिटी की बात कर रहा है और ये क्वांटिटी के साथ साथ आपका क्वालिटी की भी बात कर रहा है यदि मैं जीएनपी की बात करूं। ठीक है, और फिर आप उसके बाद में चौथे नंबर पर ये फॉर्मूला भी लिख सकते हैं। ठीक, जीएनपी का एक और फॉर्मूला आपको किताबों में दिखाई देगा, जीएनपी बराबर आप देखेंगे लिखा होगा C plus I plus G plus X minus M plus N F I A. तो इस कॉम्प्लेक्स फॉर्मूला को मैं एकदम सिंप्लीफाई कर देता हूं आपके लिए। सी मतलब कंजम्पशन, उपभोग, आई मतलब इन्वेस्टमेंट निवेश, जी मतलब गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर सरकारी व्यय, ठीक है, एक्स मतलब एक्सपोर्ट यानी निर्यात, माइनस एम मतलब इंपोर्ट यानी आयात। और ये net factor income from abroad कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए कि भारत में कोई व्यक्ति है जो विदेशी व्यक्ति, मान लीजिए नेपाली व्यक्ति, तो वो नेपाल में पैसा भेजता है, वो कुछ पैसा भेज रहा है। वैसे ही बाहर में जो भारतीय काम कर रहे हैं वो भारत में पैसा भेज रहे हैं, तो भारत में जो पैसा आ रहा है माइनस जो भारत से पैसा बाहर जा रहा है वो कहलाएगा net factor income from abroad, ठीक है, एनएफआईए इसको कहते हैं, ठीक। और एक्सपोर्ट यदि आप करते हैं, है ना, एक्सपोर्ट यदि आप करते हैं तो जब आप एक्सपोर्ट करते हैं सामानों को तो आपको पैसा मिलता है, तो ये प्लस हो गया। और जब आप इंपोर्ट करते हैं तो आपको पैसा देना पड़ता है, यानी माइनस हो गया, तो एक्स माइनस एम ये जुड़ गया। जी मतलब सरकार जो व्यय कर रही है, है ना, जी मतलब सरकार जो व्यय कर रही है, आई मतलब जो निवेश हो रहा है, आई मतलब जो निवेश हो रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल आप यदि पैसा कमाते हैं तो मान लीजिए आपकी सैलरी एक लाख रुपए, तो एक लाख रुपए फॉर एग्जांपल आप पचास हजार रुपए खर्च करते हैं, पचास हजार रुपए आप निवेश कर देते हैं, इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, तो पचास हजार रुपए आपका उपभोग हो गया, पचास हजार रुपए आपका निवेश हो गया। देखिए जीएनपी की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पर, तो जीएनपी की यदि मैं बात कर रहा हूँ तो C plus I plus G मतलब एक्स मतलब एक्सपोर्ट जो कर रहे हैं उसका जो पैसा आ रहा है और इंपोर्ट का पैसा जो जा रहा है उसको ले रहे हैं अपन, और भारतीयों की आय को अपन शामिल कर रहे हैं, तो जो भारतीयों की आय हमारे पास आ रही है उसको हम लोग शामिल कर रहे हैं, और जो विदेशियों की आय जो भारत में उसको हम लोग माइनस कर रहे हैं, उसको शामिल नहीं कर रहे हैं। यहाँ हमको सीधा सीधा मतलब किससे है, राष्ट्र के नागरिकों से मतलब। तो जीएनपी की आप एक ये भी परिभाषा समझते हुए चलेंगे, ठीक है। तो देखिए एक तो मैंने क्या कहा, एक मैंने आपको कहा था चार तरीके होते हैं, एक हो गया आपका जीडीपी, दूसरा क्या हो गया जीएनपी। ये चीजें आपको बेहतर तरीके से समझ में आ गई हैं। अब एकदम आसान है एनडीपी और एनएनपी के बारे में जानना। यदि मैं एनडीपी की बात करूं बेटा, कुछ नहीं, आप देखिए यदि भारत में आप एक कार खरीदते हैं, फॉर एग्जाम्पल आप बीस लाख रुपए की कार खरीदते हैं, ठीक है, ट्वेंटी लैक्स की आप कार खरीदते हैं, आपको क्या लगता है ये एक साल बाद कितना भी आप मेंटेन करके रखें, हो सकता है आप बहुत जो नई कार थी उससे भी ज्यादा शानदार मेंटेनेंस, उस पर भी ज्यादा आपने खर्चा कर दिया, पांच लाख रुपए और लगा दिए, चलो पच्चीस लाख की हो गई कार, लेकिन आपने ली तो बीस लाख की थी, कितने की बिकेगी वो कार? मैं कहता हूं ये कार बहुत हुआ तो कितने में बिक जाएगी, पंद्रह लाख रुपए में बिक जाएगी, क्योंकि अब ये साल भर चल चुकी है, यानी फर्स्ट हैंड से क्या हो चुकी है, सेकंड हैंड हो चुकी है, और सेकंड हैंड की उतनी वैल्यू नहीं होती जितनी फर्स्ट हैंड की होती है, यानी इसका कुछ मूल्य जो है बेटा वो घिसावट में चला गया है, कहने का मतलब डेप्रिशिएट हो गया है। तो याद रखना एनडीपी कब निकल करके आता है, जब आप जीडीपी के अंदर, जीडीपी क्योंकि बीस लाख मैंने कहा मतलब वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन हो रहा है, तो कार भी एक वस्तु है और कार भी एक वस्तु है, उसके साथ में जो भी टैक्स लग रहा है, जो भी सर्विस टैक्स लग रहा है, ये सारी चीजें मिल करके आपके जीडीपी में आ रही है, और साल भर के अंदर उसकी वैल्यू डेप्रिशिएट हो गई, यानी जो डेप्रिशिएटेड वैल्यू है, है ना, डेप्रिशिएटेड वैल्यू है, जिसको आप हिंदी में मूल्य ह्रास भी कह देते हैं, मूल्य ह्रास यानी मूल्य में कमी हो जाना, मूल्य ह्रास भी में मतलब मूल्य में कमी हो जाना। तो एनडीपी बराबर होता है आपका जीडीपी माइनस मूल्य ह्रास, यानी जीडीपी माइनस डेप्रिशिएटेड वैल्यू। तो ये चीज आप याद रखेंगे एनडीपी के संदर्भ में। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? सेम टू सेम आपके लिए एनएनपी की यदि मैं बात करूं तो एनएनपी बराबर क्या हो जाएगा बेटा, जीएनपी माइनस डेप्रिशिएटेड वैल्यू, यानी जीएनपी माइनस मूल्य ह्रास। तो इस चीज को यदि आप याद रखते हैं बेहतर तरीके से तो आप शानदार तरीके से राष्ट्रीय आय के कॉन्सेप्ट को, चाहे जीडीपी पूछे, चाहे एनडीपी पूछे, चाहे जीएनपी पूछे, चाहे एनएनपी पूछे, आप आराम से इन चीजों को बताने में सक्षम होंगे। ठीक, अब देखिए एक चीज और होती है कि एक तो हो गया कारक लागत, कारक लागत जिसको हम लोग कह देते हैं फैक्टर कॉस्ट, ठीक है, और एक होता है बाजार मूल्य जिसको हम लोग कहते हैं मार्केट प्राइस। ठीक है, तो एक हो गया आपका कारक लागत और एक हो गया आपका बाजार मूल्य। क्या होता है कारक लागत? मतलब जितने भी उत्पादन के कारक हैं, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है, फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन यानी उत्पादन के कारक। यदि मैं बोलूं सिंपल, यदि मैं एक बोलूं कि कवर्धा में और सरगुजा में क्योंकि गन्ना बहुत मिलता है तो यहाँ पर आपको फैक्ट्री दिखाई देगी शक्कर की, है ना। तो शक्कर की यदि फैक्ट्री दिखाई देगी तो सबसे पहले आपको तो लैंड चाहिए, तो लैंड पर यानी भूमि पर, तो सबसे पहला उत्पादन का कारक क्या हो गया? भूमि। दूसरा, उस लैंड पर काम करने वाले श्रमिक चाहिए, यानी वहां पर लेबर की व्यवस्था होनी चाहिए, श्रम की व्यवस्था होनी चाहिए। तीसरी बात है, जो मशीनें आप सेटअप करेंगे बेटा उसके लिए आपको क्या लगानी पड़ेगी? पूंजी लगानी पड़ेगी। ठीक है, अब ये पूंजी दो प्रकार की होती है, एक होती है भौतिक पूंजी, फिजिकल कैपिटल, जो मशीनें वगैरह आप लगाएंगे, है ना, ठीक, और दूसरा होता है बेटा मानव पूंजी, है ना, जिसको आप ह्यूमन कैपिटल या ह्यूमन रिसोर्स भी कहते हैं। सबसे बड़ी चीज तो ये है, क्योंकि मानव पूंजी यानी मानव का ज्ञान और उद्यम, इसको अपन इंग्लिश में नॉलेज एंड एंटरप्राइज कहते हैं। तो मनुष्य का ज्ञान और उद्यम है तभी तो वो फैक्ट्री स्थापित हुई है, तभी तो वो भूमि लीज पर या किराए पर ली गई है या खरीद ली गई है, और तभी तो वहां पर उस जगह को देख करके कि यहां पर रॉ मटेरियल की अवेलेबिलिटी बहुत ज्यादा है, यहां पर एक फैक्ट्री लगाई जा सकती है, ऐसा सोचा गया। तो याद रखना, भूमि, श्रम, पूंजी, भौतिक पूंजी में और मानव पूंजी में, यानी लैंड हो गया, लेबर हो गया, फिजिकल कैपिटल और ह्यूमन कैपिटल, ये फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन है। तो मान लीजिए कि एक किलो शक्कर जो बन करके तैयार हो रही है फैक्ट्री के अंदर, उसकी कॉस्टिंग कितनी आ रही है? उसकी कॉस्टिंग आ रही है बीस रुपए। उसकी कॉस्टिंग आ रही है कितनी? बीस रुपए। लेकिन मार्केट में जाते जाते वो कितने की हो जा रही है? चालीस रुपए की हो जा रही है। मार्केट में जाते जाते वो चालीस रुपए की हो जा रही है। कहने का मतलब इसका मार्केट प्राइस कितना हो गया, बाजार मूल्य कितना हो गया? चालीस रुपए। ठीक, अब देखिए ये जो बीस रुपए है, फॉर एग्जाम्पल अपन मान लेते हैं कि आ, मान लेते हैं कि पांच रुपए जो है आ, इसके बनने में लगा, पांच रुपए इसकी पैकेजिंग में लगा, पांच रुपए इसके ट्रांसपोर्ट में लगा, और पांच रुपए जो फैक्ट्री वाला है उसका प्रॉफिट हो गया। ठीक है, तो टोटल यहां पर कितने रुपए आ रहे हैं? बीस रुपए आ रहे हैं। ठीक, टोटल कितने रुपए आ रहे हैं? बीस रुपए। अब ये जो बीस रुपए हैं इसमें मान लीजिए कुछ टैक्स जुड़ जाता है और कुछ प्रॉफिट जुड़ जाता है। फॉर एग्जांपल दस रुपए टैक्स जुड़ गया और दस रुपए प्रॉफिट जुड़ गया, तो चालीस रुपए क्या हो जाएगा आपका? मार्केट प्राइस हो जाएगा। चालीस रुपए क्या हो जाएगा बेटा? बाजार मूल्य हो जाएगा। तो याद रखना कि जीडीपी की गणना दो आधार पर की जाती है, एक कारक लागत पर की जाती है जो फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन पर निर्धारित होता है, और दूसरा बाजार मूल्य पर की जाती है जिसमें टैक्स जुड़ा हुआ होता है। तो कई बार अपन ये भी कह देते हैं कि बड़े स्तर पर यदि हम लोग देखें तो जीडीपी एट मार्केट प्राइस बराबर GDP at factor cost plus इसमें टैक्स को आप जोड़ेंगे, और कई बार सब्सिडी सरकार देती है तो सब्सिडी को आप क्या कर लेंगे, घटा लेंगे, ठीक है। तो इसको मैं एक एग्जांपल के माध्यम से समझाता हूं कि मान लीजिए आपको <clears throat> एक जो सिलेंडर है, अभी तो बहुत महंगा मिल रहा है सिलेंडर, तो हजार रुपए का आपका सिलेंडर है, ठीक है, थाउजेंड रुपीज का सिलेंडर है, पर जो इसकी आप देखेंगे इसकी जो फैक्टर कॉस्ट है, मतलब बहुत कम है इसकी फैक्टर कॉस्ट, जो फीलिंग कॉस्ट है वो मात्र पाँच सौ रुपए है मान लीजिए, ठीक है, पाँच सौ रुपए। और इस पे आप देखेंगे इस पे जो टैक्स लग रहा है वो लग रहा है सात सौ रुपए का टैक्स लग रहा है, ठीक है। लेकिन फिर आपको ये हजार रुपए कैसे पड़ी बेटा, पांच सौ और सात सौ तो बारह सौ रुपए हो गए सर, दो सौ रुपए हमारी सब्सिडी क्या हो गई यहाँ पर माइनस हो गई, इसलिए हमको हजार रुपए मिला। अब ये सब्सिडी जो सरकार देती है वो किसी भी माध्यम से दे सकती है। फॉर एग्जाम्पल अभी जो जिस प्रकार की सब्सिडी सरकार देने का प्रयास कर रही है वो है डीबीटी, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, यानी सीधे आपके बैंक खाते में, आपने देखा होगा आधार कार्ड लिंक है आपका बैंक खाते से, और आधार कार्ड आपका लिंक है आपके जो आपने कनेक्शन लिया हुआ है गैस का वहां से, तो जब आधार कार्ड से बैंक खाता लिंक है तो जब जब रजिस्ट्रेशन होता है गैस का, जब जब आप नंबर लगाते हैं फोन से, तो वहां एक मैसेज चला जाता है और फिर वहां से जो पैसा है वो दो सौ रुपये है या तीन सौ रुपये है, जो भी है आपके अकाउंट में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर हो जाता है, प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण हो जाता है, ठीक है। तो याद रखेंगे बेटा जीडीपी एट फैक्टर कॉस्ट भी यहाँ पर पूछा हुआ है क्वेश्चन। और यदि मैं इसको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट को आगे ले जाऊं तो एनएनपी की यदि मैं बात करूं, सकल राष्ट्रीय उत्पाद को में यदि डिप्रिसिएशन को घटा देते हैं, मूल्य ह्रास को घटा देते हैं, तो हमको एनएनपी की प्राप्ति होती है, यानी शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद की। बेटा ध्यान से सुनना, यदि मैं एनएनपी को फैक्टर कॉस्ट पर निकालूं, किस पर निकालूं, फैक्टर कॉस्ट पर निकालूं सर, और यदि मैं इससे पॉपुलेशन को घटा दूं, पॉपुलेशन को घटा देश की जनसंख्या को, तो आपको एक एवरेज प्राप्त होगा जिसको मैं कहूंगा प्रति व्यक्ति आय, यानी पर कैपिटा इनकम। तो एक परिभाषा यह भी पूछा हुआ है कि प्रति व्यक्ति आय की परिभाषा क्या है, what is the what is the meaning of per capita income. So you will say when we will calculate the net national product at factor cost and we will divide it by the population of the country, then we will get the average income that is known as the per capita income. जब हम कारक लागत पर सकल राष्ट्रीय उत्पाद से जब मूल्य ह्रास को घटाते हैं तो निवल राष्ट्रीय उत्पाद आता है। तो निवल राष्ट्रीय उत्पाद की गणना जब हम कारक लागत पर करते हैं और उससे पॉपुलेशन को, जनसंख्या को डिवाइड कर देते हैं, घटाते नहीं है, डिवाइड कर देते हैं, जब हम इसको डिवाइड करते हैं तो हमको प्रति व्यक्ति आय एक एवरेज प्राप्त हो जाता है, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग देखते हैं एक और क्वेश्चन इसमें बनता है कि भाई राष्ट्रीय आय की धीमी वृद्धि के क्या कारण है, कि धीमी वृद्धि के क्या कारण है, क्यों राष्ट्रीय आय भारत की तेजी से नहीं बढ़ रही। बहुत सारी चीजें आप इसमें लिख सकते हैं। देखिए आज भी आप देखेंगे आजादी के समय 90% जनता कृषि पर निर्भर थी, आज भी हमारी पैंसठ से 70% जनता कृषि पर निर्भर है, और कृषि क्षेत्र का उतना बेहतरीन विकास नहीं हो पा रहा है जितना सेवा क्षेत्र का हो रहा है या उद्योग क्षेत्र का हो रहा है। इवन यदि उद्योग क्षेत्र में भी देखें तो हमारे पास make in India, skill India, stand up India, startup India, यानी अभी अभी सेल्फ सफिशिएंट नहीं हुए हम, बहुत सारी चीजों को बाहर से क्या करते हैं, इंपोर्ट करते हैं। आपने देखा ही होगा, यदि मैं मोबाइल इंडस्ट्री की बात करूं तो आप और मैं, हम मजबूर हैं चाइनीज मोबाइल चलाने के लिए। मैं सबकी बात कर रहा हूं, हम मजबूर हैं चाइनीज मोबाइल चलाने के लिए, क्योंकि इंडियन कंपनी उस लेवल के मोबाइल फोन्स नहीं बना पा रही हैं। कुछ कंपनियां थी जिन्होंने ट्राई किया और उस लेवल के मोबाइल फोन नहीं बना पा रही हैं। और सीधी सी बात है, यहाँ चीप मार्केट है, कहने का मतलब कम में यदि आपको ज़्यादा फैसिलिटी मिल जाती है तो आप देख देखा होगा कि वीवो, ओप्पो के बहुत सारे फ़ोन अभी फेमस हो रहे हैं, ठीक है। तो चाहे आप मिडिल सेगमेंट में देखें, चाहे लोअर सेगमेंट, चाहे आप हायर सेगमेंट में देखें, चाहे वन प्लस की बात कर लें, चाहे आप आईफोन की बात कर लें, ये सारे विदेशी फ़ोन हैं। यहाँ आकर के सिर्फ असेंबलिंग होती है यहाँ पर, ठीक है। तो आप देखेंगे कि इस नीश मार्केट के अंदर हमको घुसने का है और यहाँ पर मेक इन इंडिया जो प्रोग्राम चलाया जा रहा है वो भारत में प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए बात करने वाला है। कहने का मतलब यह कि ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर हमारा जो इंडस्ट्रियल सेक्टर है वो ग्रो होना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग निर्माण करें, ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग विनिर्माण करें, जिससे हमको बाहर से कम इंपोर्ट करने की आवश्यकता पड़े। अब जैसे अब हम लोग व्हीकल के सेक्टर में देखेंगे तो अब हम लोग सेल्फ सफिशिएंट हैं। आप कई बार सुनते होंगे कि टाटा की गाड़ियां बहुत मजबूत होती हैं, बिल्कुल सही बात है। तो टाटा की गाड़ियां मेक इन इंडिया वाला मामला है, महिंद्रा की गाड़ियां मेक इन इंडिया वाला मामला है। तो फिर यहाँ व्हीकल सेक्टर में जो अपन ग्रो कर रहे हैं वो इलेक्ट्रॉनिक सेक्टर में भी हमको आगे करना है। तो उद्योग क्षेत्र भी तेजी से ग्रो कर रहा है और सर्विस सेक्टर तो बहुत ज्यादा ग्रो कर रहा है। लेकिन दिक्कत वाली बात यह कि सर्विस सेक्टर में जितना ज्यादा ग्रो कर रहा है उतने लोग वहां पर लगे नहीं हुए। सेवा क्षेत्र में, बैंकिंग क्षेत्र में आप देख लीजिए, शिक्षा क्षेत्र में देख लीजिए, ट्रांसपोर्टेशन में देख लीजिए, तो उतने लोग आपको नहीं दिखाई देंगे पॉपुलेशन के हिसाब से जितने आपको कृषि में लोग, हमारे आज भी भारत गांव का देश कहलाता है, ठीक है ना, जितने लोग आपको इंडस्ट्रीज में दिखाई देंगे। तो बहुत ज्यादा हमको यहाँ पर काम करने की जरूरत है। ये एक बड़ा कारण है। भ्रष्टाचार हो गया, लाल फीताशाही हो गई, ये सारी चीजें राष्ट्रीय आय में धीमी वृद्धि का कारण बनती है। तो आने वाले समय में हम लोग और देखेंगे कि आगे किस प्रकार से समस्या का समाधान किया जा सकता है। तो मैं आपसे विदा लेता हूं, मिलेंगे अगले लेक्चर में रात साढ़े आठ बजे। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़। Thank you.